जय हिंद साथियों, नमस्कार। ट्रिपल सी की आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे 20 फरवरी 2023 को ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और आज के इन प्रश्नों को हमारे पास सेंड किया है शिवम मिक्स वीलॉग्स जी ने, रितेश जी ने, ब्यूटी शुक्ला जी ने, अनुज सिंह जी ने, ब्रजेश यादव जी ने। सबसे पहले इन सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ पर शिवम जी ने क्वेश्चन को सेंड करते हुए लिखा है कि सर आज मेरा ट्रिपल सी का एग्ज़ाम था और आपकी कृपा से बहुत अच्छा गया है। सर मैंने कोई भी कोचिंग नहीं ली, सिर्फ आपकी क्लास अटेंड करते रहे। थैंक you sir, आपकी क्लास से काफ़ी क्वेश्चंस आए थे सर। धन्यवाद शिवम जी। दोस्तों सभी के एग्जाम में एक जैसे क्वेश्चंस नहीं आते हैं, सभी के एग्जाम में अलग-अलग क्वेश्चंस होते हैं। तो हम पूरी कोशिश करते हैं एग्जाम बेस जो भी क्वेश्चंस हमारे पास कलेक्ट होते हैं उन्हीं को आपके साथ डिस्कस करते हैं। तो आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस आए रहें, जो भी आपको याद रहें, वो हमारे साथ शेयर जरूर करिएगा ताकि उन क्वेश्चंस को अपनी क्लासेस में हम डिस्कस कर सकें। तो आइए देखते हैं आज का एग्जाम कैसा रहा, कैसे क्वेश्चंस आए थे। और एग्जाम से पहले आप सभी लोग हमारी ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास को देखना मत भूलिएगा। वह एक क्लास आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बार-बार मैं आपसे कहता हूं कि उस क्लास को देखना आप मत भूलिएगा। तो महामैराथन जरूर देखिए। और जिन्हें भी ई बुक की आवश्यकता है, वीडियो के नीचे 2100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ई बुक की लिंक है, उसे जरूर आप डाउनलोड करिए, पढ़िए, ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप करिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की यह क्लास। आज का पहला प्रश्न है, सामने वाले प्रश्न में नमूना पाठ संवाद के डॉट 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 के रूप में प्रदर्शित होता है। इन सभी प्रश्नों को आप सभी लोग Mock Test के रूप में लेते रहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर्स देते रहिए। वीडियो के लास्ट में आप जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हुए हैं। In front page sample text is displayed at dot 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 of dialogue, upper part, lower part, middle part या सेंटर पार्ट। मतलब फ्रंट पेज में सैंपल टेक्स्ट कहां पर डिस्प्ले होता है? अपर पार्ट में, लोअर पार्ट में, मिडिल पार्ट में या फिर सेंटर पार्ट में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सेंटर पार्ट में यह विजिबल होता है। Option D is right. अब नेक्स्ट, पीसी और एम्बेडेड सिस्टम में किस मेमोरी स्टोरेज का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर।
पीसी और एम्बेडेड सिस्टम में किस मेमोरी स्टोरेज का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है? डबल ईपी रोम का, फ्लैश मेमोरी का, एस रैम का या फिर डी रैम का? तो यहाँ पर इन सभी के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट पार्ट है। जैसे डबल ईपी रोम का फुल फॉर्म क्या है, यह भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो पहले आप जानिए कि मेमोरी क्या होती है, मेमोरी के कितने पार्ट होते हैं, ये समझना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखिए मेमोरी के दो पार्ट होते हैं। अगर आप एक डायग्राम के द्वारा देखें तो मेमोरी के कितने पार्ट होते हैं? दो पार्ट होते हैं। कौन सी? एक होती है प्राइमरी मेमोरी और दूसरी होती है सेकेंडरी मेमोरी। ठीक है, ये आपका क्या है, मेमोरी का डायग्राम, ऐसे आप समझ लीजिए। तो प्राइमरी मेमोरी के भी दो पार्ट हैं, कौन कौन से? एक है आपका रोम और दूसरा है रैम। रोम और रैम ये प्राइमरी मेमोरी के ही दो पार्ट हैं। अब एक चीज यहां पर और आती है कि प्राइमरी मेमोरी को हम और किस नाम से जानते हैं। तो प्राइमरी मेमोरी को हम किस नाम से जानते हैं ये बताइए। इसे हम मेन मेमोरी कहते हैं। क्या बोलते हैं? मेन मेमोरी भी बोलते हैं। दूसरा, प्राइमरी मेमोरी को हम बोलते हैं इंटरनल मेमोरी। कैसी memory? Internal memory. Internal memory क्यों बोलते हैं? क्योंकि आपका जो प्राइमरी मेमोरी है वो कहां पर होता है? आपके कंप्यूटर में सीपीयू के अंदर होता है, इसीलिए इसको इंटरनल मेमोरी भी कहते हैं। और सीपीयू सबसे पहले एक्सेस करता है, इसीलिए इसको मेन मेमोरी भी बोलते हैं। इसके अलावा इसकी प्रोसेसिंग भी काफ़ी जल्दी होती है, एक्सेस करने में समय कम लगता है। अब ऐसे ही यहां पर बात की गई है किसकी? रोम की। तो रोम का फुल फॉर्म क्या है? तो रोम का फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी। क्या होता है? रीड ओनली मेमोरी होता है रोम का फुल फॉर्म। और रैम का फुल फॉर्म ऐसे ही होता है आपका रैंडम एक्सेस मेमोरी। ठीक है, दोनों के फुल फॉर्म याद रखिएगा। तो यहां पर डबल ईपी रोम का फुल फॉर्म पूछा है, तो इसका फुल फॉर्म होता है electrically erasable programmable read only memory. ROM के तीन पार्ट होते हैं टोटल, कौन कौन से ये भी आप जान लीजिए। तो पहला पार्ट होता है पी रोम, दूसरा ईपी रोम और तीसरा डबल ईपी रोम होता है। तो पी रोम का full form programmable read only memory, EP ROM का erasable programmable read only memory और डबल ईपी रोम का फुल फॉर्म होता है electrically erasable programmable read only memory. ऐसे ही रैम के दो पार्ट हैं, एस रैम और डी रैम।
एस रैम का फुल फॉर्म होता है स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी और डी रैम का फुल फॉर्म होता है डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो पीसी और एम्बेडेड सिस्टम में डी रैम मेमोरी स्टोरेज का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है, ऑप्शन डी डी रैम, ठीक है, डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, मतलब जो मेमोरी लगातार चेंज होती रहती है, गतिशील होती है, वह डी रैम कहलाती है, ठीक है। अब देखो यहां पर एस रैम और फ्लैश मेमोरी और डबल ई पी रोम, ये क्या है, डी रैम की अपेक्षा अधिक महंगे होते हैं, है ना। मतलब क्यों उपयोग करते हैं ये भी आपको जानना जरूरी है ना कि पीसी और एम्बेडेड सिस्टम में किस मेमोरी स्टोरेज का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है और क्यों किया जाता है। तो सिर्फ इसलिए किया जाता है कि मेन सिस्टम क्या है कि जो डी रैम है इसकी कास्ट लो है और S RAM, flash memory, double E P ROM, इनकी कास्ट काफ़ी ज़्यादा होती है, इसीलिए इसका उपयोग ज़्यादा किया जाता है। अब नेक्स्ट, क्या आप लिब्रे ऑफिस कैल्क में पंक्तियों को हाइड कर सकते हैं? You can hide and unhide the rows in LibreOffice Calc. तो बिल्कुल सही बात है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में रो हो या फिर कॉलम हो उसे आप हाइड या अनहाइड कर सकते हो। अब नेक्स्ट, कंपाइलर निम्नलिखित में से किस एरर की जांच करता है? Syntax error, logical error, both logical and syntax error या compiler can not check errors. तो कंपाइलर क्या करता है, सिस्टम में जो भी आप प्रोग्राम लिखते हैं, जो भी कोड है, उस कोड के सिंटैक्स में एरर को चेक करने का काम करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, सिंटैक्स एरर। अब नेक्स्ट, इंटरनेट इज, इंटरनेट क्या है? Large C S M A oblique C D network, large client server network, intra network या नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स। बताइए इंटरनेट क्या है? इंटरनेट आप सभी लोग उपयोग करते हैं, है ना, इंटरनेट का। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, networks of network. नेटवर्कों का नेटवर्क है इंटरनेट, है ना, जिसे हिंदी में क्या कहते हैं तो अंतर्जाल के नाम से जानते हैं इंटरनेट को। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा प्लेन टू डी रूपांतरण के लिए प्रयोग किया जाता है? Which of the following plane is used for two D transformations? Three dimensional plane, two dimensional plane, one dimensional plane या फोर डायमेंशनल प्लेन।
तो टू डी ट्रांसमिशन के लिए टू डायमेंशनल प्लेन का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन बी इज राइट। अब नेक्स्ट, वेब मानक वर्ल्ड वाइड वेब कॉन्सोर्टियम द्वारा तैयार किए गए हैं। The web standard are formulated by the World Wide Web Consortium. अब यहां पर देखिए एक क्वेश्चन आपके लिए और बन जाता है कि डब्ल्यू थ्री सी का फुल फॉर्म क्या है, और दूसरा हो जाता है कि डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म क्या है। तो डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब। क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब, है ना। और डब्ल्यू थ्री सी का फुल फॉर्म होता है क्या? वर्ल्ड वाइड वेब कॉन्सोर्टियम। तो यहां पर पूछा गया है कि वेब मानक वर्ल्ड वाइड वेब कॉन्सोर्टियम द्वारा तैयार किए गए हैं, तो बिल्कुल सही है, option B is right. Present time पर डब्ल्यू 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 मतलब वर्ल्ड वाइड वेब का जो रखरखाव है, है ना, उसकी पूरी देखरेख है, उसको ऑर्गेनाइज करना, ये डब्ल्यू थ्री सी ही करता है। अब नेक्स्ट, कौन सा NetWare protocol link state routing प्रदान करता है? Which NetWare protocol provides link state routing? N L S P, R I P, S A P या एन सी पी? क्या होगा इसका राइट आंसर? एन एल एस पी है ना, राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट। ये आपका नेटवर्क प्रोटोकॉल है जिसका उपयोग लिंक स्टेट रूटिंग के लिए किया जाता है। मीन्स एनएलएसपी प्रोग्राम जो है ये क्या करता है, लिंक स्टेट रूटिंग प्रदान करने का काम करता है। अब यहां से एक क्वेश्चन यह पूछा जाता है कि भाई एनएलएसपी का फुल फॉर्म क्या है, है ना, एनएलएसपी का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म ही होता है NetWare link service protocol. Note कर लीजिएगा, यहां पर नोट डाउन कर देते हैं, नेटवेयर लिंक सर्विसेज प्रोटोकॉल, ये होता है इसका फुल फॉर्म। अब next, where does one of the following appear in footer area in the handout master? Handout master में फुटर क्षेत्र में निम्नलिखित में से कहां दिखाई देता है? Top of the page, bottom of the page, centre of the page या bottom right of the page. तो right answer bottom of the page है ना, पेज के बॉटम में ही दिखाई देता है। अब नेक्स्ट, आईपीवी6 में एक आईपी एड्रेस का आकार क्या होता है? 4 बाइट्स, 128 बिट्स, 8 बाइट्स या 100 बिट्स।
तो IPv6 और IPv4 ये दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, दोनों आपके एग्जाम में पूछे आते हैं कि IPv4 कितने बिट का होता है और IPv6 कितने बिट का होता है। तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो IPv6 कितने बिट का होता है? 128 बिट का होता है। IPv4 और IPv6 ये हैं क्या? तो ये दोनों क्या हैं आपके इंटरनेट प्रोटोकॉल के वर्जन्स हैं। अगर यहीं पर पूछता है कि IPv4 कितने बिट का होता है, तो यह आपका 32 बिट का होता है, ठीक है। IPv4 32 bit का होता है और IPv6 128 bit का होता है। ये क्वेश्चन कल भी एग्जाम में रिपीट हुआ था, आज भी रिपीट हुआ है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस राइटर के स्टेटस बार में इनमें से क्या नहीं दिखता है? Total word, present page number, name of the computer या नन ऑफ these. तो आइए हम ओपन कर लेते हैं लिब्रे ऑफिस राइटर और विद प्रैक्टिकल देखते हैं कि स्टेटस बार में क्या चीज़ें दिखाई देती हैं और क्या चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं। तो एक चीज़ आपको जानना होगा कि स्टेटस बार कहाँ शो करता है। तो यहाँ पर देखिए सबसे लास्ट में जहाँ पर लिखा है पेज वन ऑफ वन, ये आपका क्या है, स्टेटस बार है, है ना। ये जो पूरा एरिया है जहाँ पर जूम इन जूम आउट, है ना, English USA default page style ये लिखा हुआ है, ये क्या है आपका, ये स्टेटस बार है। अगर आपको स्टेटस बार नहीं देखना है तो व्यू पे जाएंगे, यहाँ पर स्टेटस बार पे जो टिक है यह हटा देंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्टेटस बार आपका रिमूव हो चुका है। फिर से लाना है तो व्यू पे जाना है और फिर से स्टेटस बार पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपका स्टेटस बार आ जाएगा। अब यहाँ पर मान लीजिए कि हम कुछ भी लिखते हैं, जैसे हमने लिख दिया Abhay Excel computer live class 7:30 PM, है ना। तो अब यहाँ पर देखिए ये बता रहा है कि अभी हमारे डॉक्यूमेंट में कितने पेज हैं, 1 है, कितने वर्ड्स हैं, 7 वर्ड्स हैं, 41 कैरेक्टर्स हैं, है ना। हमारी जूम साइज कितनी है, कम ज़्यादा करेंगे तो यहाँ पर कम ज़्यादा आपकी हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर कहीं भी कंप्यूटर का नाम शो नहीं करता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नेम ऑफ द कंप्यूटर, क्योंकि स्टेटस बार में प्रेजेंट पेज नंबर मिला, टोटल वर्ड मिले, नेम ऑफ कंप्यूटर नहीं मिला। अब नेक्स्ट, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में ब्लॉक किस क्रम में जुड़े हुए हैं? रैंडम ऑर्डर में, not linked with each other, एक दूसरे से लिंक नहीं है, बैकवर्ड टू प्रीवियस ब्लॉक या फॉरवर्ड टू नेक्स्ट ब्लॉक।
बताइए। In blockchain technology blocks are linked in which order? तो बैकवर्ड टू प्रीवियस ब्लॉक इस क्रम में लगे हुए हैं, है ना। अब नेक्स्ट, इनमें से कौन सा आईपी प्रोटोकॉल के लिए लागू नहीं है? Is connection less, offer reliable service, offer unreliable service, does not offer error reporting. बताइए, प्रोटोकॉल के लिए लागू नहीं है ये यहां पर कहा गया है। अगर यहां पर देता एरर रिपोर्टिंग सिर्फ तो ये सही हो जाता, लेकिन यहां पर दिया है does not offer error reporting, इसलिए यहां पर यह ऑप्शन राइट नहीं होगा। इसका राइट ऑप्शन यहां पर हो जाएगा option B, offer reliable service. ठीक है, ऑप्शन बी इज राइट। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस कैल्क में सभी कॉलमों को योग करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा फार्मूला सही है? तो यहां पर देखिए, एक चीज आप जान लीजिए कि आपको फार्मूलाज का उपयोग करना है तो आपको पता होना चाहिए कि हम कैसे उपयोग कर सकते हैं। इसीलिए मैंने एक क्लास कराई है फार्मूला कैप्सूल के नाम से। यूट्यूब पर सर्च कर लीजिएगा formula capsule by Abhay Excel computer, आपको क्लास मिल जाएगी, जहां पर लिब्रे ऑफिस कैल्क के सभी फार्मूलाज मैंने समझाए हैं जो ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब यहां पर मान लीजिए कि हमें कोई भी फार्मूला उपयोग करना है, तो फार्मूले को उपयोग करने के लिए सबसे पहला काम इक्वल साइन का उपयोग करना है। बिना इक्वल साइन के फार्मूला वर्क नहीं करेगा। अब हमें टोटल करना है तो इक्वल सम, और पहले सेल से करना है तो ए वन लिखना है, कॉलन लगाना है, फिर लास्ट सेल हमारा कौन सा है, ए एम जे है लास्ट कॉलम, तो ए एम जे हमने लिख दिया। टोटल रो कितनी होती हैं, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, और ब्रैकेट क्लोज और इंटर कर देंगे तो यहाँ पर एरर शो कर रहा है क्योंकि यहाँ पर सिर्फ ए लिखा हुआ है। ये हमारा क्या होना चाहिए, ए वन, है ना, और यहाँ पर पूरा हमें ले लेना है। तो हमारी जो पूरी वर्कशीट है, पूरी वर्कशीट एक साथ क्या होगी, ऐड हो जाएगी। मतलब उस सेल में जितने भी नंबर्स होंगे सारे एक साथ यहाँ पर ऐड हो जाएंगे, याद रखिएगा। ठीक है, तो right answer equal sum A one colon A M J दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर। अब नेक्स्ट, एक वेब पेज पर किसी दूसरे वेब पेज से जुड़े आइकन या इमेज के टुकड़े को क्या कहा जाता है? A piece of icon or image on a web page associated with another web page is called URL, hyperlink, plugins या extensions.
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हाइपरलिंक कहते हैं। ठीक है, हाइपरलिंक। अब next, CAD stand for, CAD का फुल फॉर्म क्या है? Computer algorithm for device, computer area discover design, computer aided design या नन ऑफ द अबव। बताइए कैड का फुल फॉर्म क्या है? तो कैड का फुल फॉर्म होता है computer aided design. Option third is right. अब नेक्स्ट, डॉस अटैक जिसमें हमलावर मींस अटैकर्स बड़ी संख्या में आधे खुले या पूरी तरह से खुले टीसीपी कनेक्शन को लक्ष्य होस्ट पर स्थापित करता है। The DOS attack in which the attackers establish a large number of half open or fully open TCP connections at the target host is. क्या होगा इसका राइट आंसर? ध्यान से देखिए ऑप्शंस को और क्वेश्चन को। कई सारे क्वेश्चंस आपको ऐसे ही मिलते हैं, काफी लार्ज होते हैं, बड़े होते हैं। ये क्वेश्चन मैंने प्रीवियस में करवाया भी है, जो मैंने ट्रिपल सी की मैराथन क्लास कराई थी उसमें डिस्कस किया था और एज it is ये क्वेश्चन आज एग्जाम में पूछा गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कनेक्शन फ्लोडिंग। ठीक है, अब टीसीपी क्या है, इसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो टीसीपी का फुल फॉर्म होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। क्या होता है? Transmission control protocol. अब next, Internet Explorer web browser है। बताइए क्या इंटरनेट एक्सप्लोरर एक वेब ब्राउजर है? तो बिल्कुल सही बात है, इंटरनेट एक्सप्लोरर एक वेब ब्राउजर ही है। ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। दूसरी चीज आपको यह जानना पड़ेगा कि इंटरनेट एक्सप्लोरर कब लॉन्च हुआ, किस कंपनी ने लॉन्च किया, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इंटरनेट एक्सप्लोरर को लॉन्च किया गया था 1995 में। कब? 1995 में। किसने लॉन्च किया? तो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने इसको लॉन्च किया था। तो माइक्रोसॉफ्ट मतलब विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ में मिलने वाला ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं, वेब ब्राउजर था इंटरनेट एक्सप्लोरर। अब नेक्स्ट, किस टोपोलॉजी के लिए एक मल्टी पॉइंट कनेक्शन की आवश्यकता होती है? स्टार, मेस, रिंग या फिर बस? बताइए किस टोपोलॉजी के लिए एक मल्टी पॉइंट कनेक्शन की आवश्यकता होती है?
तो राइट आंसर इसका ऑप्शन डी, बस टोपोलॉजी के लिए एक मल्टी पॉइंट कनेक्शन की आवश्यकता होती है। अब नेक्स्ट, डेस्कटॉप की थीम को हम कभी भी बदल सकते हैं। बताइए, क्या डेस्कटॉप की थीम को हम कभी भी चेंज कर सकते हैं? ट्रू या फॉल्स? तो देखिए, थीम को कस्टमाइज करने का ऑप्शन हमें जब ऑपरेटिंग सिस्टम में दिया गया है तो इसीलिए दिया गया है कि हम अपने अकॉर्डिंग उसे कस्टमाइज कर सकें। तो जब हम चाहते हैं उसे कस्टमाइज करना, आसानी से कस्टमाइज कर सकते हैं। मतलब इसका right answer option first true. अब नेक्स्ट, डब्ल्यू टी एम पी और यू टी एम पी फाइलों में शामिल है, क्या शामिल है? Temporary system data, user login logout log, the users command execution log, the users and sudo attempts. W T M P और यू टी एम पी फाइलों में शामिल है यूजर के लॉगिन और लॉगआउट सेशन का रिकॉर्ड, है ना। तो option B is right, user login logout log. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी क्लाउड कंप्यूटिंग की विशेषताएं हैं? Which of the following are the feature of cloud computing? Security, availability, large network access या ऑल ऑफ द मेंशन। तो ये सब कुछ क्लाउड कंप्यूटिंग की विशेषताएं हैं। Option D is right. अब एक चीज यहां पर आप में से बहुत सारे लोगों को पता भी होगी और बहुत सारे लोग अननोन होंगे कि क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होती है, है ना। तो क्लाउड कंप्यूटिंग को अपने भारत में मेघदूत के नाम से जाना जाता है। तो वास्तव में अगर देखें तो ये क्या है, इंटरनेट आधारित प्रक्रिया है, है ना। मतलब इसमें जैसे गूगल ऐप्स क्लाउड कंप्यूटिंग का ही एक उदाहरण है, है ना, जिसके माध्यम से आप जानकारियाँ प्राप्त कर देते हैं, है ना। वेब ब्राउजर को आप कोई भी चीज़ सर्च करते हो तो वो आपको एक्सेस करने देता है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, तो वह क्लाउड कंप्यूटिंग के अंतर्गत ही आता है। मतलब आप कह सकते हो कि क्लाउड कंप्यूटिंग क्या है, एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसमें डाटा और प्रोग्राम को इंटरनेट में स्टोर और एक्सेस किया जाता है, ठीक है। या आप ये कह सकते हो कि यह एक ऐसी टेक्निक है जिसके द्वारा डाटा और इंफॉर्मेशन को इंटरनेट की सहायता से स्टोर कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं और रिट्राइव किया जा सकता है, ठीक है। अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी यूनिक्स की विशेषता नहीं है? Multi user, easy to use, multitasking या पोर्टेबिलिटी। तो पोर्टेबल भी है, मल्टी यूजर भी है, मल्टीटास्किंग भी है, लेकिन इजी टू यूज आसान नहीं है, थोड़ा सा क्रिटिकल है, डिफिकल्ट है, है ना। तो यूनिक्स की विशेषता में ये इजी टू यूज नहीं है। Option B is right. अब नेक्स्ट, इंटरनेट ऑफ थिंग्स शब्द किसने गढ़ा? Kevin Ashton, John Wright, Edward Jameson या जॉर्ज गाल्टन। बताइए, who coined the terms internet of things? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, केविन एस्टन, है ना। इंटरनेट ऑफ थिंग्स शब्द इन्होंने ही खोज में लाया था, इन्होंने सबसे पहले उसको सबके सामने लाया, केविन एस्टन। अब नेक्स्ट, फेसबुक एडू पर आधारित किसके साथ बड़ा डेटा संग्रहित करता है? Project Prism, Prism, project data या प्रोजेक्ट बिड। फेसबुक क्या है? तो फेसबुक वर्तमान समय की सबसे फेमस सोशल नेटवर्किंग साइट है। क्वेश्चन भी ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है कि वर्तमान समय की सबसे फेमस सोशल नेटवर्किंग साइट कौन सी है, तो फेसबुक ही है। फेसबुक के ऑनर कौन है, या क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो फेसबुक के ऑनर हैं प्रेजेंट टाइम पर उसके सीईओ हैं मार्क जुकरबर्ग। ठीक है, फेसबुक की खोज कब हुई, यह प्रश्न भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। तो फेसबुक की खोज हुई थी 2004 में और इसका राइट आंसर है प्रोजेक्ट प्रिज्म। अब नेक्स्ट, वर्ड में किसी शब्द की व्याकरण अशुद्धियां होने पर नीचे लाल रेखा प्रदर्शित होती है। बताइए, क्या वर्ड में किसी प्रकार की अगर कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक है तो नीचे रेड लाइन आ जाती है? तो बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, कंप्यूटर निम्नलिखित में से किस भाषा को समझता है? Computer understand only C language, computer understand only assembly language, computer understand only binary language या computer understand only basic language. Computer सिर्फ सी लैंग्वेज को समझता है या असेंबली को या बाइनरी को या बेसिक को?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? बाइनरी लैंग्वेज पर वर्क करता है, बाइनरी लैंग्वेज को समझता है, मशीनी भाषा को समझता है। अब नेक्स्ट, ब्राउजर में कई टैब ओपन है, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू करने पर क्या होगा? Close all tab, close browser, close current tab या नन ऑफ these. बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। यहां पर देखिए जैसे हमारा ओपन है वेब ब्राउजर, है ना, यहां पर कई टैब हमारी ओपन है और हम कंट्रोल प्लस डब्ल्यू प्लस करते हैं तो क्या हुआ, हमारी करंट टैब जो है वो क्लोज हो गई, है ना। मतलब इसका राइट आंसर क्या होगा, क्लोज करंट टैब। करंट में जो टैब ओपन है उस टैब को बंद करने के लिए कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का उपयोग किया जाता है। अब next, what will be the value of equal 25 divide by bracket 32 minus 16 multiply 2। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो यहां पर देखिए हम कैल्क ओपन कर लेते हैं, कैल्क में देखते हैं कि आखिर इसका राइट आंसर क्या होगा। यहां पर हमारा क्वेश्चन क्या है, equal 25 divide bracket 32 minus 16 multiply 2 bracket close और इंटर। तो यहां पर देखिए एरर आ रही है, क्यों आ रही है ये भी समझिए। पहले यहाँ पर जो ब्रैकेट के अंदर वैल्यू है इसको सॉल्व करेंगे। तो ब्रैकेट के अंदर यहाँ पर क्या है 32 माइनस और फिर मल्टीप्लिकेशन को प्राथमिकता देते हैं। तो यहाँ पर 62 मल्टीप्लाई 2 करेंगे तो कितना आ जाएगा, 16 मल्टीप्लाई 2 32 हो जाएगा। अब यहाँ पर 32 में से 32 को माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा, 0 बचेगा, है ना। मतलब ये कितना हो जाएगा, 0। और लिब्रे ऑफिस कैल्क में अगर आप कोई भी फार्मूला उपयोग कर रहे हैं और किसी भी नंबर को 0 से डिवाइड करते हैं तो वहां पर हमेशा यही एरर शो करेगी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फर्स्ट, ठीक है, याद रखिएगा ऑप्शन फर्स्ट इज राइट, ठीक है। अब नेक्स्ट, ये सिंबल यहां पर रहता है। I R C T C dot co dot in की सहायता से कौन सी टिकट बुक कर सकते हैं? Which tickets can be booked with the help of I R C T C dot co dot in? Flight ticket, bus ticket, train ticket या नन ऑफ these. बताइए, आप सभी लोग प्रेजेंट टाइम पर आईआरसीटीसी का उपयोग करते होंगे, तो I R C T C dot co dot in की सहायता से हम ट्रेन टिकट आसानी से बुक कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ट्रेन टिकट। अब यहाँ पर दिया गया है फ्लाइट टिकट और बस टिकट के बारे में, तो आईआरसीटीसी वेबसाइट के माध्यम से हम ये भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर dot co dot in आप लिखते हैं तो ट्रेन की टिकट के लिए ऑप्शन ओपन होता है। लेकिन अगर यहीं पर आप बस की टिकट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर वेबसाइट में इसका डोमेन थोड़ा सा चेंज है, सब डोमेन का उपयोग किया गया है bus dot I R C T C dot co dot in. और फ्लाइट की टिकट आपको बुक करना है तो फ्लाइट की टिकट बुक करने के लिए air dot I R C T C dot in का उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ट्रेन टिकट के लिए I R C T C dot co dot in, flight ticket के लिए एयर सब डोमेन का उपयोग किया गया है और बस टिकट के लिए बस सब डोमेन का उपयोग किया गया है। तो ये थे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। दोस्तों एग्जाम के पहले कल मॉर्निंग में सेवन थर्टी ए एम पर जो क्लास होगी उसे अटेंड कर लीजिएगा। आज की यह क्लास पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। एग्जाम से पहले हमारी महामैराथन क्लास को देखना मत भूलिएगा और ई बुक की लिंक वीडियो के नीचे दे रखी है, जरूर डाउनलोड कीजिए, पढ़िए और ट्रिपल सी एग्जाम में टॉप करिए। Thanks for watching my video.